हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल आवर फ्यूचर स्टड़ी में तो फ्रेंड्स यहां पर डिट्र प्लस भी सी टैट एच टैट एड़ के विएस एंड अधर कॉम्टेटिव एक्जाम्स की तैयारी कराई जा रही है इस चैनल पर अगर अगर आप इस चैनल पर नए हैं पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए तभी आपको टॉपिक समझ में आएगा तो हम हिंडी व्याकरण में संधी का टॉपिक देख रहे में उसके बारे में हमने कवरफ किया है तो अब वेंजन संधी देखते हैं कि वेंजन संधी क्या है किसी कहते हैं वेंजन संधी तो चलिए शुरू करते हैं । वेंजन संधी, उसकी क्या definition होगी, वेंजन के बाद स्वर्या वेंजन आने से जो परिवर्तन होता है उसे वेंजन संधी कहते हैं, जैसे, एक्जाम्पल से आपको definition अच्छे सी क्लियर हो जाएगी, जैसे उधान दिया है आपर, वाग प्लस इस, तो क्या बन गया, वाग इस, कैसे बना कर, और बड़ी ए के मेल से क्या बना गी, तो जो पहला शब्द है, उसका अंतिम वर्ड क्या है, कर, जो की एक वेंजन है, और वेंजन के बाद कोई स्वर्या आया है, तो क्या, तो कौन सी संधी होगी, वेंजन संधी, जैसे कि परिभासा में गिया है, वेंजन के बाद कोई स्वर तो ये वेंजन है पहले वर्ण का पहले शब्द का आखरी वर्ण वेंजन होना चाहिए वेंजन संधी में अगर आखरी वर्ण स्वर हो गया तो वो सवर संधी हो जाएगी इसके आगे या तो स्वर आ जाए या वेंजन आज़ें, उन दोनों में से कुछ भी आ सकता है, तो वो vengeance sundhiva होगी. यह rule कि एक गा कैसे बना, यह rule भी हम देखेंगे, पहले vengeance sundhiva को देख लेते हैं, कि vengeance sundhiva क्या होती है, तो ऐसे का और य से मिल के गी बन गया, तो क्या बन गया इसका संधि, वाघिस. नेक्स एक्जम्पल है सत प्लस जन तो इसमें क्या है लास्ट में पहले शब्द का अंतिम वर्ण क्या है तो जो कि एक व्यंजन है और इसमें दूसरे शब्द का पहला वर्ण क्या है जो कि एक व्यंजन है जैसा कि यहां दिया था स्वर इसमें दिया था और व्यंजन यहां की में यहक्त ओर स्विधन के सामने तो जहांपल चानी इसका संथी सब्सक्राइब सज्जन एक और एक्जाम्पल देखते हैं उत्थ प्लस हार तो यहां से क्या है यह वेंजन है तो और यहां पर क्या है यह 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 वेंजन है हा तो इन दोनों के मेल से क्या बन गया दो मतलग क्या बन गया इसकी संदी के आओगी उधार एक चीज ओर अगर आपसे कोई यह पूछ ले कि इसमें दा आधा है या धा आधा है मतलब दा आधा है या धा आधा है तो कौन सा होगा हाफ दा होगा या धा होगा तो ध्यान रखिए आपसे कभी भी कोई भी पूछे अगर आपक पता चल जाएगा यहां पर धा half और जो है वह आधा है नोटके जिए इस vatको आपने कई बाद कभी ध्यान नितिया हुआ कि समें कूछा वढ़ चोटा है और कौन सा आधा है, कौन सा पूरा है, तो धा पूरा है, जो की नीचे दिया हुआ है, और दो जो है, वो आधा है, एक चीज और, कोई भी चीज, हलकी चीज को उठा, कोई भी व्यक्ति, खुद भारी होगा, तब भी हलके व्यक्ति को उठा सकता है, तो आप ऐसे भी करके ध् तो यहां पर आप यह ध्यान रखिए कौनसी चीज पूरिया जो नीचे दी हुई है और आधी कौनसी है जो उपर है उमीद करती हूं कि आपको यह चीज समझ में आई होगी तो एक चीज और नोट कीजिए वेंजन का शुद रूप वेंजन का सुद रूप कौन सा होता है यह वेंजन का सुद रूप है अगर आप का ऐसे लिखते हो तो वेंजन का सुद रूप नहीं है इसमें स्वर भी मिला हुआ है यह का प्लस आ से मिलकर बना है का तो वेंजन का सुद रूप का है अगर ऐसा का है तो यह स्वर और वेंजन दोनों से मिलकर बना है तो चलिए अब हम इसकी कुछ जो रूल्स हैं, वेंजन संदी के उनको देखते हैं कि कैसे इन में चेंजमेंट होता है. तो चलिए, अब वेंजन संदी के नियम देखते हैं. सबसे पहला नियम क्या कहता है? कि वर्ग के पहले वर्ण या तीसरे वर्ण में परिवर्तन. वर्ग के पहले वर्ण का तीसरे वर्ण में परिवर्तन. मतलब, जैसे क, च, ट, त, प, ये पांच वर्ग होते हैं, जिनका पहला वर्ण क्या होता है? क, च, त, त, प, मैंने आपको ट्रिक भी बताई हैं इनको याद करने की, कि अब इन वर्णों को कैसे याद रख सकते हैं? तो ये पांच वर्ग होते हैं, जिनका पहला वर्ण होता है? ये, उसके सामने, इन पांचों वर्णों के सामने, कोई स्वर्ग या किसी वर्ग के तीसरे वर्ण, इनके सामने कोई स्वर्ण आजाएं या किसी वर्ग, मतलब ये पांच वर्ग हैं, इनके तीसरे वर्ण, कौन-कौन से होते हैं, ग, ज, ड, द, ब, इनके तीसरे वर्ण आजाएं, या फिर चोथे वर्ण आजाएं, कौन से, घ, ज, ड, ध, भ, या ये आजाएं, या फिर अंतर्स्त वेंजन आजाएं, या रलावा, तो क्या परिवर्टन होगा, क्या बनेगी संदी फिर उसके बाद, वर्ण का पहला वर्ण अपने ही वर्ण के तीसरे वर्ण में परिवर्तित हो जाएगा, एक वर्ण फिर से देखते हैं, वर्ण के पहले वर्ण का तीसरे वर्ण में परिवर्तन, वर्ण का पहला वर्ण दिया होगा, तो उसका तीसरे वर्ण में परिवर्तन हो जाएगा, प, च, ट, त, प, यह होता उनके सामने, अगर कोई स्वार आ गया स्वार कोई भी हो सकता है या किसी वर्ग के तीसरे वर्ण यह जो 5 वर्ग है इन में से इनका तीसरा वर्ण जैसे इनका क क क्या होगा तीसरा ग च, औ가, ज, त, का, द, और त, का, द, यह तीसरे वर्ण होंगे और यह फिर चोथे वर्ण इन्ही पाचो वर्ण के चोथे वर्ण आ जाए। का का चोथावन कौन सा होगा, घह, चा का जह, ता का धह, ता का धह, पा का भा, या यह आ जाए, या फिर अंतिस्त वेंजन, किसे कहते हैं, एक पॉइंट और यहां से निकल गया, अंतिस्त वेंजन कौन से होते हैं, या रलावा, या फिर अंतिस्त वेंजन आ जाए, इनके सा तो क्या परिवर्टन होगा ऐसे संधी विछेद में कैसे संधी बनेगी वर्ग का पहला वर्ण अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण में परिवर्टित हो जाएगा और एक्जाम prag देखिए तब समझ में आएगा वर्ण प्लस इस यह आपको दिया है और इसकी संधी करनी है तो इसकी संधी क्या होगी? आधा का और बड़ी की मातरा यह क्या है? स्वार है इसमें दिया है या तो कोई स्वार आजे इनके सामने तो इसका क्या बनेगा? इसका ग गा बन गया आधा गह प्लस य तो क्या बन जाएगा यह जब आद यह गमे इप मात्रा जुड़ेगी बढ़ एक वागीज को है इसकी सामने क्या दिया है तो इसका तीसरा बन जाएगा टा का तीसरा बन क्या होता है धॉ ये बन गया है हाँ तो टा का मिलन किस से हुआ आ से या आ से तो क्या बन गया दॉ यहाँ पे आ की मात्रा है तो आ की मात्रा ऐसे अगला एक्जामपल देखते हैं सत प्लस गुण तो यहाँ पर त दिया है ता का इसके सामने क्या है गा है जो कि एक वेंजन है और वेंजन है कौन सा वेंजन है गा किसी वर्ग का तीसरा वेंजन तीसरा वेंजन दिया हुआ है तो क्या परिवर्तन होगा इसमें ता के ही ता का इसी के तीसरे वर्ण में परिवर्तन हो और कुणसा हैगा क्योंकि श्वर नहीं है अगर स्वर होता है तो दा में मिल जाता और पूरा बन जातार मान लिजे इस यहां परके सामने कौई होता तो पूरा स्वर यहां झाता लेकिन यहां पर ध्यान दिये यहां कोई पर गविश्वर नहीं है गाहए गाहए एक वेंजन है इसलिए दा यहां पर आधा रहेगा और उसको ऐसे लिखेंगे सत्ध गुन अगला एजम्पल देखिए, सत्ट प्लस भावना. इसें वी एक वियन्जन उसके सामने क्या आया है, वियन्जन ऐए है, और कौण सा आया है, चोथा वेंजन, किसी भी वर्ग का चोथा वेंजन आया है, ध्यान देजिए, तो ये ये भी एक वेंजन है, वेंजन और वेंजन का मिल नहीं होगा, तो ये क्या बनेगा, आधा ता और भा मिल के क्या बनेगा, ता किसमे परिवर्टन हो जाएगा, अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण में मतलब धहतो भामें इसका मेल नहीं होगा क्योंकि वो भी एक वेंजन है तो इसलिए आधादर हेगा जैसे सदभावना ऐसे होगा अब आपकी अगर अभी भी थोड़ा आपको डाउट हो समझ में नहीं आये हो तो आप वीडियो को रिपीट करके देख सकते हो यह बहुत इज़ी है एक बार में थोड़ा मुश्किल लगेगा पर जब आप दो से तीन बार देखोगे नोट डाउन करोगे तो आपकी समझ में आ जाएगा तो चलिए दूसरा रूल देखते हैं तो चलिए नेक्स्ट रूल देखते हैं छ सम्बंदिनियम किसी भी हास्वस्वर हास्वस्वर कौन से होते हैं आ इ उ या आ कामेल छ से होने पर छ से पहले च ध्यान दीजिए आधा च है यह हलन्त वाला च आधा च जोड़ दिया जाता है जैसे आप इधर भी इस परिभाशा को देख सकते हैं ए ई उ आ इनमें से किसी के भी सामने च आ जाता है तो क्या बन जाएगा आधा च और पूरा च यह बन जाएगा एक्जामपल देखते हैं इसके हम जैसे स्वा प्लस च यह दिया है इसकी संधी करनी है तो यहां स्वा में कौन सा स्वर है वा में आ एक हस्व स्वर है तो उसके सामने क्या है च यह च आ गया तो क्या बन गया आधा च और च बन गया आब इसको इसके आप संधी कर दीजिए स्वा प्लस छंद तो क्या बन गया स्वाचंद दूसरे एक्जम्पल देखते हैं अनू प्लस छेद अनू में कौन सा स्वार है उ वो कौन सा स्वार है हसु स्वार इसके सामने छ आ गया तो क्या बनेगा आधाचा और छ अब इसकी संधी करेंगे तो क्या बनेगा अनू छेद तो इस वीडियो में हम इतने नियम देखते हैं वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी इसलिए बाकी बचे हुए नियम हम दूसरी वीडियो में देखेंगे तो तब तक के लिए thank you अगर आपको मेरा चैनल पहली बार आप मेरे चैनल पर आये हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक और शेर कीजिए और हाँ बैल आइकन ओन करना ना भूलिए क्योंकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगी तो आपके पास आपके आएगा. Thank you.